चतिस गड़ के सभी साथियों का यूट्यूब के चैनल पर स्वगत है चतिस गड़ के इतिहास को कंटीनू करते हुए आज हम बात करने वाले हैं चतिस गड़ के अंतरगत अंतिम रूप से ब्रिटिश शासन वेवस्था की इसका यह पार्ट टू होने वाला है क्योंकि इसके पिछले वीडियो में भी हमने चतिस गड़ के अंतरगत ब्रिटिश शासन वेवस्था की बात की थी तो उसमें जो कुछ बातें बताना शेश रहे गई थी वो मैं आज इस पार्ट टू के अंदर भाग दो के अंदर कवर करने वाला हूँ चले शुरू करते हैं तो चतिस गड़ में ब्रिटिश शासन का भाग दो जैसे कि मैंने आपको बताया था जैसे ही चतिस गड़ के अंतरगत माराठा समराजी खतम होता है उसी के बाद से डलो जी की हडप नीती के तहत नागपूर जो है वो ब्रिटिश समराजी में समलित हो जाता है और चुकि 36 गढ़ भी नागपूर का भाग था नागपूर रियासत का भाग था तो 36 गढ़ भी ब्रिटिस समराज्य के अंतरगत आटोमेटिकली चला जाता है ठीक है तो इस प्रकार रगुजी तृति के मृत्यू के तत्पस्षात मतलब 854 से पूरा भारत की आजाध होने त तो न्याय व्यवस्था में क्या परिवर्तन हुए उसकी हम बात करेंगे तो देखेगा पंजाब में लागू सिविल कोड के अधार पर नवी न्याय व्यवस्था का स्रीजन किया गया 36 गढ़ के अंतरगत हम देखते आए हैं कि जब तक मराठा शासन 36 गढ़ के अंतरगत रहा है काफी irregularity थी यहां पर ठीक है बहुत सारी चीजें अव्यवस्थी थी और भगवान भरों से चल रही थी ना तो न्याय व्यवस्था का ठीकाना था ना तो प्रशासनिक व्यवस्था का ठीकाना था किसी प्रकार का कोई सू नियोजित प्लैनिंग नहीं रहता था ठी ठीक है लेकिन जैसे ही 36 गड़ के अंतर का ब्रिटिश रासन आया तो एक तरीके से पूरा सब कुछ क्या होना री स्ट्रक्चर होने लगा है ना उसी के तहत है नियाय व्यवस्था भी नियाय व्यवस्था में क्या परिवर्तन किया गया पंजाब में जो सिविल कोड लाग ठीक है जिला इस तर पे या बोलना चीए स्थानी इस तर पे ही अधिकारियों को यह नियाय कारे दिया गया ठीक है तो उसी के तहत क्या किया गया कि जो डिप्टी कमिशनर होंगे वही नियाय कारे देखेंगे संभलेंगे ऐसा डिसाइड किया गया ठीक है इसके लिए दिवानी और फॉजदारी मामले किसे कहते हैं तो बेसिक अंतर है समझेगा जो भी मामले जो भी मामले संपत्ति से रिलेटेड होते हैं या पद के अधिकार से रिलेटेड होते हैं धार्मिक मामलों से रिलेटेड होते हैं वो सारे के सारे दिवानी मामले के अंतरगत आते हैं तो जितने भी अपराधिक मामले होते हैं, जिनको भारती दंड सहिदा या अन्य कानून में दंड घुशित किया गया है, जिसके लिए दंड का प्रावधान है, जिसे क्रिमिनल केसे भी कहते हैं, वो फोजदारी मामलों के अंतरगत आता है, अगला पॉइंट देखेगा, दिवानी मामलों का संभागी प्रमुक अधिकारी, जिला या सत्र न्यायधिश होता था, अब देखेए, एक जिला इस्तर हो गया, एक संभागी इस्तर हो गया, जिला इस्तर की बात किये, तो हम बात के डिप्टी कमिशनर की, लेकिन पूरे संभागी इस्तर पे अगर हम बात करें, तो पूरे संभाग के लिए सबसे प्रमु मूल और अपीली ये दोनों मामले देखता था फिर से एक सवाल ये है कि ये मूल और अपीली मामले किसे कहते हैं तो किसी भी मामले में सुनिएगा पहले मैं बता रहा हूं आपको मूल मामले किसे कहते हैं मूल और अपीली दोनों मामले कौन संभागी स्तर के प्रमुक अधिक किसी भी विवाद में पहली बार जो सुनवाईक अधिकार होता है नियायले का उसे मूल अधिकार कहा जाता है। ठीक है कोई भी विवाद उत्पन हुआ ठीक है तो जो सुनवाई होगी पहली बार पथम बार उसे ही मूल अधिकार न्याईक अधिकार कह रहे हैं अपीली अधिकार किसे कहेंगे तो देखिए सपोस किसी सत्र न्यायले या धिनस्त न्यायले ने किसी सुनवाई में अपना न अधिकार कहा जाता है बात सब्गें तो जो आपके जीला सत्र न्याइधित होते थे उसके पास दोनों अधिकार थे मूल अधिकार भी मतला प्रथम बार सुनवाई करने का अधिकार भी होगा उनको और फिर अगर कुछ निर्णाए आ गया तो फिर से उस निर्णे के लिए मामले में अंतर कलियर है सभी को ठीक है और साथी साथ अधिनस्ते मैले का निरिक्षण अधिनस्ते मैले का निरिक्षण और सलाह देने का कारे भी इस जिल्हा सत्र नियाधीश का होता था Clear. तो देखिए sırोता क्या है अक्षल में सत्र और अधिनस्त न्याले जो है वो अगर वो किसी मामले पर निर्ने दे दिये तो उसके लिए अपील जो करेंगे वो आप अधिनस्त मयाले में ही नहीं करेंगे जिसने निर्ने दिया है आप जब अपील करेंगे तो गिसके पास करेंगे उसके ऊपर आने वाले नयाले पर मतलब उच्छे नयाले पर करेंगे आप बात समझने हैं तो यह होता है लेकिन इस समय एक ही व्यक्ति में दोनों अधिकार समाही थे मूल और अपीली दोनों एक चीज़ समझेगा ठीक है पॉस्थारी नोई का अधिकार था लेकिन एक निर्धारित सीमा के अंतरगत एक तैसिलदार फॉसदारी नोई के मामले में निरिकषण करते थे जांच करते थे और इस प्रकार जिला इस्तर पर इस तर्पर डिप्टी कमिशणर को भी अधिकार था फॉस्धारी नयाय के संबन में लेकिन सीमा निर्धारित कर दी गई थी दोनों की ठीक है अधिकार इसपस्ट कर दे गए थे कि अगर फॉस्धारी नयाय आप देखेंगे तो आपकी सीमा क्या होगी कौन से मामलों को आपको देखना है मतलब ऐसा नहीं होगा कि अगर तो अगर किसी को मृत्यू दंड देना है तो उसका अधिकार डिप्टी कमिशन और तैसिलदार के पास नहीं होता था ठीक है तो एक चीज़ समझे है जो मृत्यू दंड देने का अधिकार जो होता था वो होता था गवर्नर जनरल के पास में उस छेत्र के ठीक है एक बड़ शक्तियां होती थी, कुछ शक्तियां होती थी सीमां के अंतर्गत होती थी अगला पॉइंट देखेगा जन्वारी 1862 भारती दंड सहीता लागू हुआ, क्या हुआ भारती दंड सहीता लागू हुआ, इंडियन पीनल कोड जिसे कहते हैं 1862 जन्वारी तो इसके बाद से जो नियाए विवस्था थी पूरे देश के लिए और भी ज्यादा सू नियोजित हो गई ठीक है अब भारती दंड सहीता क्या है मतलब भारती दंड सहीता या कोड जिसे कह रहे हैं उसके अंतरगत किस कारे के लिए कौन सा दंड कहलाएगा मतलब कौन-कौन से दंड कहलेंगे किस कारे के लिए दंड का प्रावधान है या जो पूरा बनाया गया इसे भारती दंड सहीता कहा जाता है एक साधर अंचब्दों में ठीक है किस कृति को दंड कहा जाएगा या कौन सा दंडनी अपराध है यह सारा आपका भारती दंड सही अगला दिखते हैं पुलिस व्यवस्था पुलिस व्यवस्था नियाय व्यवस्था हो गया पूरा कौन-कौन से अधिकारी आपके नियायकार कर रहे हैं सबसे पहला तो आपको ध्यान में रखना है जीला सतर पर इप्टी कमिश्णर तैसील सतर पर तैसीलदार ठीक है के उपर कमिश्णर भी होता था लेकिन उसको भी मृत्युदंड का दिकार नहीं था बात समझ नहीं क्या यह आप देखेंगे बाद में जाकर ऐसा हुआ कि कमिश्णर मृत्युदंड देने लगा लेकिन सबसे पहले मुख्य रुप से गवनार जनरल के पास जाता था मृत् इसमें क्या था पुलिस मैनवल में क्या था पुलिस के करतव और अनुशासन का पुरा विस्तरित ब्यवरा था ठीक है कि पुलिस कैसे कारे करेगे उसका करतव क्या होगा उसका अनुशासन कैसे होगा सांथी सांथ वर्दी पहनने का जो है कमपल सरी बना दिया गया कि पु बहुत ही बोलना चाहिए कि टॉपिक रह जाता है तैयारी करने के लिए तो इसको मैंने काफी अच्छे तरीके से छाट के जो भी बाते जरूरी है वही मैं आपको बता रहा हूं साथ-साथ याद करते चलिए दोस्तों ठीक है प्रशन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं इस पुलिस विवस्था ठीक है तो इसको याद रखना है नवीन पुलिस विवस्था कब आई 36 गड़ के अंतरगत बोला जाए तो आपको 1862 ध्यान में रखना है समझ मैं ही बात जब भारती दंड सहीत आई तो नवीन पुलिस विवस्था भी आ गई इस तरीके से आप याद रख सकते हैं और इसके तहट जीला पुलिस अधिक्षक जीले का प्रमुक पुलिस अधिकारी होता था ठीक है कौन जीला पुलिस अधिक्षक जीले का प्रमु पहले जब ब्रिटिस समराज नहीं था तो रैपूर के एक मकान में जेल हुआ करता था जिसमें 200 वेक्तियों की विवस्ता थी जो 200 कैदियों की विवस्ता थी ठीक है लेकिन जैसे ही ब्रिटिस आसनाया तो सुधार होते गए सभी फिल्ड में सभी छेत्रों में सुधार हुए तो उसमें से जेल भी था ठीक है तो देखे क्या हुआ डिप्टी कमिशनर द्वारा जेल विवस्ता का निरिक्षण किया जाता था ठीक है डिप्टी कमिशनर द्वारा जेल विवस्ता का निरिक्षण किया जाता था ठीक है डिप्टी कमिशनर द्वारा जेल विवस्ता का खुद बना के खुद खाते थे इस प्रकार की विवस्ता थी ठीक है तो इससे क्या होता था कि हर एक को उनका राशन देना है तो राशन अधिक लगता था ठीक है खर्च भी अधिक होता था कैई कि एक फायदा हुआ यह इस में एक सिविल सर्जन की निउक्ति की गई तो इस प्रकार देखें गए तो बहुत सारे प्रशासिनिक प्रशासिन मी केना चाहिए जिससे कैदियों का जो भी सुधार आया उसमें डेट लगवाख वह ही है कि 1862 को अगर याद रखें तो भारती दंड सहीता याद रख लिए गया मातपूर्ण है कभी प्रशन आ सकता है ठेक 1862 में जेल में सिविल सर्जन हुआ और फिर हमने देखा था फिर 1862 वाला समय देखिए जिसमें नविन पुलिस विवस्था ही तो इतनी बाते एक साथ 1862 करके लिख लीजिएगा अपने नोट्स में क्लियर आगे देखते हैं चलिए डाग विवस्था देखिए डाग विवस्था 1857 में 36 गळ की डाग विवस्था का पुनर गठन हुआ ठीक है और अगस्त 1857 में लेटिनेंट स्मिट अगस्त 1857 में लेटिनेंट स्मिट को रैपूर का पोस्ट मास्टर नियुक्ति किया गया रैपूर का पोस्ट मास्टर किसे नियुक्ति किया गया अगर प्रश्ण आए तो आपको ध्यान में रखने हैं लेफ्टिनेंट स्मित रैपूर का पोस्ट मास्टर 1857 अगस्त में प्रश्ण ऐसा भी हो सकता है कि 36 गड़ के अंतरगत डाग व्यवस्था का पुनर गठन कब हुआ ब्रेटिश आसन के अंतरगत तो आपको 1857 याद अटना है इस वाले वीडियो में बहुत सारी बाते ऐसी है जो डाइरेट डाइरेट भारती इतिहास से भी संबन दी थे दोस्तों तो इस तरीके से भी आप इसको लीजिएगा और बहुत ही अच्छे तरीके से इसको याद करने की कोशिश करिएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगली जो व्यवस्ता है मुद्र व्यवस्ता देख लेते हैं या जिसे वस्तु विनी में व्यवस्ता भी कह सकते हैं देखेगा ठीके, 5 जून 1855 को नागपूरी रुपय बंद कर दिये गए क्योंकि मराथो का शासन था नागपूरी रुपय चलता था शत्तीजगड के अंतर गया अब जब नागपूर का ही समराजी खतम हो गया तो नागपूर रुपिया भी बंद हो जाएगा तो कब बंद हुआ तो डेट या रखना है 5 जून 1855 को नागपूरी रुपिया बंद हो गया ठेक और 1 माई 1855 को कमपनी का नया सिक्का जारी किया गया महतपुण हैं दोनों डेट वैसे यह जदा महतपुण है क्या 1 माई 1855 को कमपनी द्वारा नया सिक्का जारी किया गया क्लियर है यह है मुद्रा आगे देखे यातायात में क्या सुधार हुए तो बहुत ही महतपुण है यातायात जो परिवर्तन हुआ है चतिस गड़ के अंतरगत यातायात विवस्ता तो देखे रैपूर नागपूर सड़क कार्य योजना एगेन्यू के देख रेक में संपन हुई जो रैपूर से नागपूर सड़क मार्ग की जो योजना थी न वो किसके समय हुई एगेन्यू के समय ध्यान रखिएगा ठीक है, again new, आगे देखें, सड़क निर्माण है तू, ब्लेक और फिट्रोस की निवति की गई, ठीक है, ये दो बोलना चीए एक वरकर थे, वरकर नहीं कहना चीए, बोलना चीए कि अंग्रेजों के तरफ से थे, क्या ब्लेक और फिट्रोस, उनकी निवति की गई, किसके लि जो कारे होता था, वो सड़क का निर्माण अच्छे से हो रहे है कि नहीं, उसकी देखरें का अच्छी सी हो रहे है कि नहीं, ये सारी बाते देखता था, कौन लोककल्यान विभाग, माफ कीज़ें, लोककारे विभाग, ठीक है, लोककारे विभाग, 1854 में, महतिपुर्ण क्लियर आगे बढ़े 1862 में Great Eastern Road जिसे हम G.E. Road भी कहते हैं इसका निर्मान पूर हुआ दोस्तों G.E. Road बहुत बार आपने नाम सुना होगा G.E. Road फुल फॉर्म है Great Eastern Road 1862 में निर्मान कारे पूरा हुआ और उस समय कारे काल चल रहा था करजन का लॉर्ड करजन का लॉर्ड करजन का कारे काल चल रहा था जब ये 1862 का Great Eastern Road बन कर तयार हुआ अगला पॉइंट देखे है 36 गड़ में रेल लाइन का निर्मान कारे किया गया कब 19 शताब्दी के अंत में जो रेल लाइन का निर्मान कारे शुरू हुआ ना जो रहती है जिसकी चोड़ाई जो रहती है ठीक है और जैसे हम नॉर्मल ट्रेन कहते हैं उसे हम क्या कहते हैं बड़ी लाइन कहते हैं तो 1887 में चत्तीस गड़ को बड़ी लाइन में परिवर्दित कर दिया गया चोटी लाइन की बतले और इस प्रकार चत्तीस गड़ की जो जो चत्तीस गड़े रेल था रेल प्रशासन था वो किसके अंतरगत आ गया नागपूर-Bangal railway के अंतरगत आ गया 1887 में बड़ी लैंग में परिवतन हुआ और उसी समय से 36 गढ़ railway 36 गढ़ railway नागपूर-Bangal railway के अंतरगत आ गया इसको भी आप अतरिक्त नोट कर लेना 1887 में ही हुआ ये आगे देखे सन 1900 तक सन 1900 तक राजनांद गाओं, दुर्ग, रैपूर और बिलासपूर मुंबई, कुलकाता रेलवे लाइन से जुड़ गए बहुती मात्रपूर ये जो रेलवे लाइन है पता है आपको मुंबई से हावडा जिसमें कौन-कौन सा शहर पढ़ता है तो ये काम कब हुआ? सन 1900 तक ये काम हो गया पूरा और साथी साथ बिलासपूर रेल मंडन का गठन किया गया सन 1900 में ही प्रदेश में सरपथम रेल संचालन कब हुआ? ये भी डेटा प्याद अख लेजिए 27 नमंबर 1888 को प्रदेश में सरपथम रेल संचालन, रेल का संचालन हुआ कब? 27 नमंबर 1888 में अब आप बोलेंगे कि 1887 में बड़ी लाइन में परिवर्तित किया गया इसके पहले छोटी लाइन चलती थी भाइया, पुरा वियवस्था सुधार रहते तो इसमें अंग्रेजों का हीट था वो भारत का हीट नहीं देख रहे थे, वो अपना हीट देख रहे थे मतलब एक जगा से दूसरे जगा ट्रांस्पोर्ट करने के लिए व्यपार करने के लिए समान कादान प्रदान करने के लिए यातायाद का सुगम होना बहुत ही अवश्यक है और यातायाद सुगम होगा तभी एक स्थान से दूसरे स्थान तक import-export किया जा सकता है नहीं तो इसमें अंग्रेजो का ही हिट था ना कि वो प्रिठक वन विभाग का इसाँख Parece रहे वुरु भ़ारत का यह अगला देखें अंहीं विभाग का ये भी एक ब्रिटिसस शासन के अंतर के इटाने वाले पुनर curryथन का भागघ बनाया गया जो प्रमूक होता था दीआफो होता दीआफो होता था डीआफो डिविजनल फॉरेस्ट when दिअल और भारतिवान नीति लाई गई महत्पुन प्रश्ण भारत की तियास के संबन में हो सकता है ठीक है 1894 याद रखेगा महत्पुन प्रश्ण है एलगिन द्विती के काल में प्रतम भारती वन नीती लाई गई महत्पुन प्रश्ण है दोस्तों नोट करिएगा चलिए आखरी पॉइंट देख लेते हैं इस्थानी संस्थाएं इस्थानी संस्थाएं या इस्थानी संस्थाओं का जनक के तोर पे रिपन को कहा जाता है रिपन लॉर्ड रिपन ठीक है अठरा सो असी से चौरासी तक इनका काल था ठीक और इन्हीं के द्वारा इस्थानी स श्वाशासन होना चीज़, अगर कोई छेत्र जो जीलों में नहीं है, जो तैसिल में नहीं है, गाउवाले छेत्र हैं, तो उनके लिए शहर में आके, जीले में आके, तैसिल में आके, कोई न्याय पाना, या कोई भी कारे करवाना मुश्किल हो जाता था, तो इन्होंने ही सर सासनी कारे जो है न्याई कारे जो है उनके लिए इजी हो जाए तो सरपथम रिपन आप जब नगरी निकाय या पंचायते पढ़ते हैं तो उसमें भी आपको रिपन का नाम देखने को सरपथम मिलेगा ठीक है तो यह दखेंगे रिपन द्वारा ही इस्थानी स्वाशासन का आरंभ किया गया ठीक चतिस गड़ में क्या हुआ देखिए अठ्रा सो पच्यासी में जिला इस्तर पर जिला परिशद का गठन किया गया और बड़े नगर के लिए नगर पालिका का गठन हुआ है और बड़े नगरों के लिए नगर पालिका का गठन हुआ है तो दोनों मे नगर में जीला परिशद त्योंकि जीला है और बड़ा नगर होने की वज़े से नगर पालिका भी हो सकते थे जैसे उधारन के तौर पर ही बात करें तो रैपूर और बिलासपूर उस समय तक जीला तो थे ही बड़े नगर में भी परिवर्थित हो चुके थे ठीक है व्यपा हुआ कब 1885 के ही तहत ठीक उद्योग में देख लिए तो सरपत्थम 36 गल का उद्योग जो है वो 1894 में उत्पादन शुरू हुआ जिसका नाम था शुरू में CP मील्स राजनान गौव में ठीक है जिसका बात में नाम परिवर्थित हो के बंगाल नागपूर कॉटन मील हो ग बाद में शुरू में था CP मील्स 36 गल का सर प्रथम उद्योग तो इतनी बाते बताने रहे गई थी ब्रेटिश शासन विवस्था के अंतरगत जो शुरूआत हुए था 844 से ठीक है तो ये हो गया पूरा हमारा समाप्त की 36 गल में ब्रेटिश शासन अंतिवरूप से आने के जादा से जादा वीडियो को प्लीज शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए अगर वीडियो पसंद आ रहे हैं और वीडियो में जल से जल अब आपको फिर से निरंदरता मिलने वाली है मतलब आपको जो भी सब्जेट रुके हुए थे आप फिर से कंटीनू मिलना शुरू हो जाएंगे दोस्तों और जैसा कि CGPSE pre का notification फिर से आने वाला है 26 November को ऐसा कहा गया देखते हैं तो फिर से हम सारी चीजों को अच्छे से देखेंगे cover करेंगे पहले और फिर quick revision series चलाए जाने की भी योजना है जल से जल ठीक है तो बस आपसे आगर आए यह है कि जादा स्यादा वीडियो को शेर कीजिएगा लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और कोई doubt है या कोई सुझाओ है तो comment भी कीजिएगा दोस्तों ठीक है चले मिलते हैं फिर धन्यवाद